फ्रेंड्स बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर है। डेट भी देखिए 23 अप्रैल 2024 और दैनिक भास्कर ग्वालियर एडिशन यहाँ पे रहने वाला है और फ्रंट पेज ही है, यानी कि आज ही का ये न्यूज़पेपर यहाँ पर रहेगा। मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग से संबंधित यहाँ पे इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दी जा रही और विशेष तौर पे ये जो जानकारी है नर्सिंग कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे ये रहेगी। सबसे पहले आप सभी लोग इसकी यहाँ पे हेडिंग पढ़ें। देखिए लिखा है, मध्य प्रदेश में 600 नर्सिंग कॉलेज पर चार साल में एक भी डिग्री नहीं, यूपी ने साठ हज़ार यहाँ पे दी। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़ा देखने को यहाँ पे मिला, जिसमें काफ़ी इरेगुलरिटीज़ यहाँ पे पाई गई और अभी भी जो है इसकी यहाँ पे जांच यहाँ पे चल रही है। और अब यहाँ पे ऐसा बोला जा रहा है कि चार साल करीब करीब यहाँ पे बीत चुके हैं और एक भी कैंडिडेट को ये नर्सिंग कॉलेज डिग्री जो है कंप्लीट प्रोवाइड यहाँ पे नहीं करा पाए। जैसे कि आपको मालूम है जो, जो भी नर्सिंग कैंडिडेट्स पास आउट होते हैं तो ये सभी कैंडिडेट्स STFNURSE की Vacancy के लिए अप्लाई करते हैं और काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है नर्सिंग ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे CHO की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। कुछ कैंडिडेट्स तीनों ही पोस्ट के लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई करते हैं। तो ऐसे में डिग्री ही यहाँ पे नहीं हुई चार साल से और कैंडिडेट्स के पास ना तो पूरी क्वालिफिकेशन है ना ही मार्कशीट्स हैं। तो ऐसे में इन सभी वैकेंसीज पे कैंडिडेट कैसे यहाँ पे अप्लाई करे, तो ये पूरी जो है इन्फॉर्मेशन इसमें आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराई जा रही। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा है, बिना गुणवत्ता देखे धड़ल्ले से मान्यता दी और असर ये हुआ कि चार साल तक यहाँ पे कैंडिडेट की क्वालिफिकेशन ही कंप्लीट यहाँ पे नहीं हो पाई। इसमें आप लोग देखिए, ध्यान दें, लिखा है मध्य प्रदेश में नर्सिंग कॉलेजों की सीबीआई जांच के कारण बीते चार साल से परीक्षा नहीं हो पाई, यानी इस दौरान मध्य प्रदेश ने एक भी डिग्री नहीं दी। ऐसा करने वाले भी मध्य प्रदेश पहला राज्य बन गया। यह हालत तब है जब मध्य प्रदेश में सरकारी व निजी मिलाकर 600 से अधिक नर्सिंग कॉलेज है। इसी चार साल के समय को देखें तो केरल जैसे छोटे से राज्य में 80 कॉलेज हैं, वहाँ चार साल में बत्तीस हज़ार, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में 100-100 कॉलेजों में चार साल में साठ-साठ हज़ार छात्रों ने न केवल डिग्री ली बल्कि अस्पतालों में अपनी सेवाएँ भी देने यहाँ पे लगे। इसके बाद लिखते हैं, यह स्थिति इसलिए बनी क्योंकि प्रदेश में नर्सिंग कॉलेजों के बीस, इक्कीस और बाईस से तेईस तक धड़ल्ले से मान्यता दी गई, लेकिन उनकी गुणवत्ता पे कोई भी ध्यान नहीं दिया गया। नतीजन अधिकांश नर्सिंग कॉलेज कागजों में संचालित होते रहे, जबकि फैकल्टी डमी दिखाई गई। ऐसे में ऐसे मामलों की सीबीआई जांच शुरू हुई। हाईकोर्ट में नर्सिंग कॉलेजों के फर्जीवाड़े के मामले यहाँ पे लंबित हैं। और इसमें देखिए यहाँ पे एक और जानकारी है, लिखा है कि प्रदेश के 308 नर्सिंग कॉलेज अभी भी यहाँ पे ऐसे हैं जिनमें अभी भी यहाँ पे जांच यहाँ पे चल रही। तो ये पूरा जो है मैटर काफ़ी समय से चलता हुआ यहाँ पे आ रहा है और ये औचक निरीक्षण यहाँ पे किया गया था और इस निरीक्षण में, औचक निरीक्षण में ये पाया गया कि जो नर्सिंग कॉलेजेस हैं मध्य प्रदेश के अलग अलग ज़िलों में इनमें काफ़ी अनियमितता है या फिर मैं कहूँ इरेगुलरिटीज़ है, ना ही इनमें कोई बिल्डिंग्स हैं, ना ही कोई इंफ्रास्ट्रक्चर है और ना ही कोई इनमें यहाँ पे फैकल्टी है। और फैकल्टी है तो वो भी फर्जी तरीके से यानी कि एक फैकल्टी एक से ज़्यादा कॉलेजेस में यहाँ पे पढ़ा रही हैं। मीन्स एक कागज़ों पे ही ये कॉलेज यहाँ पे चल रहे थे, ना कोई लैब थी, ना कोई हॉस्टल की यहाँ पे सुविधा थी। तो काफ़ी तरीके की इरेगुलरिटीज़ यहाँ पे इसमें पाई गई और ये सारा मैटर जो है सीबीआई ने इसकी यहाँ पे जांच की और सीबीआई ने अपनी जांच यहाँ पे जो है इसकी रिपोर्ट बनाकर हाई कोर्ट में भेजी। काफ़ी नर्सिंग कॉलेजों की मान्यता भी यहाँ पे रद्द कर दी गई और अभी भी काफ़ी कॉलेजेस की जांच यहाँ पे चल रही हैं। तो इस पूरे सिनेरियो में सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ वो सिर्फ कैंडिडेट का हुआ। चार साल से उसकी क्वालिफिकेशन अभी भी यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे नहीं हो पाई और ना ही वो वैकेंसीज़ को आगे फॉर्म्स को यहाँ पे फिलअप यहाँ पे कर पा रहा है। तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग यहाँ पे बयान दिए। जो मेडिकल विंग के यहाँ पे जो लोग हैं, जिन कॉलेजों की जांच में लीपा पोती हुई, उनकी दोबारा जांच हो तो इसकी यहाँ पे मांग है। कुछ यहाँ पे मेडिकल यूनिवर्सिटी के जो रजिस्ट्रार हैं वो बोले हैं सरकार जो भी निर्णय लेगी उसके अनुसार काम करेंगे। तो दोस्तों जो भी इन्फॉर्मेशन थी इसमें मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ आगे जो भी स्टेप्स उठाए जाएंगे कैंडिडेट्स के फेवर में यहाँ पे रहेंगे और यहाँ पे कोई समाधान ज़रूर निकाला जाए। कैंडिडेट्स का काफ़ी समय यहाँ पे बर्बाद हुआ, समय बर्बाद होने के साथ साथ पैसा भी यहाँ पे देखिए एक तरीके से वेस्ट हुआ, ठीक है। मानसिक भी जो है मेंटल स्थिति से भी यहाँ पे कैंडिडेट को यहाँ पे गुजरना पड़ा और काफ़ी समय भी यहाँ पे लग गया। तो ऐसी यहाँ पे उम्मीद है कि आगे जो भी कदम हाई कोर्ट द्वारा उठाया जाएगा, जो भी निर्णय आएगा तो वो कैंडिडेट के फेवर में ही रहेगा और आगे जो भी जानकारी आएगी हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। इन्फॉर्मेशन जो भी थी मैंने यहाँ पे कवर की, फ्रंट पेज पे ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आई और वीडियो को आप लोग यहाँ पे लाइक करें। और मध्य प्रदेश शासन की आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एडमिशन्स को लेकर, ठीक है, और आपके कोर्सेज़ को लेकर, आपके एग्ज़ाम्स को लेकर, आपके एग्ज़ाम्स के बाद आपके रिजल्ट्स को लेकर, आपके वैकेंसीज़ को लेकर, वैकेंसीज़ निकालने के बाद एग्ज़ाम्स यहाँ पे करा के उसके Result का इंतज़ार को लेकर, ये सभी तरीक़ों से आप सभी लोग यहाँ पे समझ चुके होंगे कि एमपी गवर्नमेंट जो है वो स्टूडेंट्स के कितने फेवर में है। और ये कैंडिडेट को समझना भी चाहिए कि मध्य प्रदेश शासन सरकार उनके लिए, क्योंकि आप लोग ग्रेजुएट ग्रेजुएशन आप लोग यहाँ पे किए हुए हैं, आप लोग डिप्लोमा होल्डर्स हैं, आप लोग सर्टिफिकेट होल्डर्स हैं, तो आप लोग अच्छे खासे क्वालिफिकेशन आप पे लिए हुए हैं, तो आप लोग को भी यहाँ पे समझना चाहिए कि सरकार जो है किसके साथ है, किसके साथ यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो जो भी इन्फॉर्मेशन थी कवर की, आप वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे इन्फॉर्मेशन आएगी तो कवर करेंगे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.